आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
बच्चों क्वेश्चन दे रखा है किसी यहाँ पे दे रखा है विद्युत द्विध्रुव का नेट आवेश शून्य होता है, ठीक है? लेकिन इसका द्विध्रुव आघूर्ण कैसा बच्चों? अशून्य होता है, ठीक है? बिंदु ए और बी पर यहाँ पे दे रखा है बच्चों, स्थित क्या है? माइनस क्यू तथा प्लस क्यू। आवेश के सरल निकाय के लिए यहाँ पे चित्र दे रखा है कि माइनस क्यू यहाँ पे सदिश आर वन और यहाँ पे दे रखा है बच्चों प्लस क्यू सदिश आर टू बराबर दे रखा है कुल आवेश क्यू के और जो दे रखा है बच्चों इसकी स्थित R two minus R one सदिश है, ठीक है? इससे हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्यू इंटू आर सदिश, ठीक है? इसी को हम यहाँ पे लिखते हैं बच्चों पी सदिश जो क्या है बच्चों द्विध्रुव आघूर्ण सदिश के बराबर होगा, ठीक है? क्योंकि हम जानते हैं बच्चों क्यू इंटू आर यहाँ पे किसके बराबर होता है? द्विध्रुव आघूर्ण के बराबर होता है, ठीक है? व्यापक रूप से यदि आवेश के वितरण में नेट आवेश शून्य हो तो उस निकाय का द्विध्रुव आघूर्ण सदिश रूप से परिभाषित होता है। आवेश के सांतत्य वितरण के लिए यहाँ पे दे रखा है हमें क्या लेना है? समेशन आर इंटू क्यू, ठीक है? और अगर आवेश का सांतत वितरण है, ठीक है, अगर असंतत वितरण है तो हमें क्या लेना है बच्चों यहाँ पे? Summation R I Q I, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं बच्चों कि अगर कैसा वितरण है, सतत वितरण है तो कैसा लेना है बच्चों, यहाँ पे हम लिख सकते हैं समाकलन आर इंटू क्या हो जाएगा बच्चों, डी क्यू। ओके, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए बच्चों, ये डायग्राम हमें स्थित दे रखी है, ठीक है, माइनस क्यू की और प्लस क्यू की, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बच्चों, हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एक्स वाई तल में स्थित आर त्रिज्या के एक आवेशित रिंग का केंद्र मूल बिंदु ओ पर स्थित है, ठीक है, तथा इसके आवेश का रैखिक घनत्व यहाँ पे lamda दे रखा है, को यहाँ पे दे रखा है कोण theta के फलन के रूप में संबंधित है, ठीक है, जहाँ पे lamda theta, अच्छा ये आवेश घनत्व है बच्चों, ठीक है, इसका मान दे रखा है बी कॉस theta से व्यक्त होता है, ठीक है, तो आवेशित रिंग का वैद्युत आघूर्ण हमें बताना है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए बच्चों, हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, ए बी सी और डी, बताना इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो क्या कर सकते हैं बच्चों, यहाँ पे देखिए, अगर हमें यहाँ पे दे रखा है कि असांतत्य के लिए और सांतत्य के लिए हमें विद्युत आघूर्ण जो पी होता है बच्चों मान निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आवेशित रिंग की बात करें, आवेश समान रूप से वितरित है, और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं बच्चों, सांतत्य कह सकते हैं, यहाँ पे सांतत्य आवेश का सांतत्य वितरण है, इस कारण से यहाँ पे जो सूत्र का उपयोग करेंगे वो उपयोग करेंगे बच्चों पी बराबर क्या हो जाएगा, आर सदिश इंटू डी क्यू सदिश, ठीक है बच्चों। ओके, अब यहाँ पे अगर आर सदिश की बात करें तो आर सदिश क्या हो सकता है बच्चों और डी क्यू सदिश क्या होगा, ठीक है। डी क्यू तो यहाँ पे आवेश है, ठीक है बच्चों, डी क्यू क्या है बच्चों, यहाँ पे आवेश है, राइट। तो आवेश की अगर हम बात करते हैं तो आवेश क्या होता है, अब यहाँ पे आवेश है बच्चों, theta कोण पे हम देखते हैं बच्चों, हमें दे रखा है, ठीक है। अब ये तो क्या है, एकांक लंबाई का आवेश हमें दे रखा है, ठीक है बच्चों। तो हम ऐसा करते बच्चों कि अगर हम theta कोण पे एक छोटा सा भाग लेते हैं, एक छोटा सा अल्पांश लेते हैं डी theta, तो इस डी theta भाग की लंबाई हम बता सकते हैं बच्चों क्या होगी, बिल्कुल अगर मान लेते हैं इसकी लंबाई डी एल है तो क्या इसकी लंबाई क्या हो जाएगी बच्चों, इसकी लंबाई हो जाएगी अगर इसकी त्रिज्या आर है तो आर इंटू क्या हो जाएगा बच्चों? डी थीटा हो जाएगा, ठीक है? ध्यान रखिएगा बच्चों यहाँ पे कि अगर इस छोटे से भाग का अगर यहाँ पे हमने लंबाई निकाल रखा है तो क्या हम कह सकते हैं बच्चों कि यहाँ पे हम आवेश भी निकाल सकते हैं, ठीक है? तो छोटा सा आवेश या उस अल्पांश भाग का आवेश डी क्यू होगा। और क्या कह सकते हैं, एकांक लंबाई का आवेश हमें पता है, जिसे हम आवेश घनत्व तो कहते हैं, कितना है बच्चों? Lambda है, ठीक है? तो lambda इंटू क्या हो जाएगा? डीएल ठीक है? तो उस अल्पांश भाग पे आवेश हम मालूम कर सकते हैं डी क्यू तो ये हो जाएगा lambda मतलब B cos theta into D L ये डी एल है, ठीक है बच्चों? तो ये हो जाएगा आर इंटू डी थीटा, ठीक है? तो इस तरह से अल्पांश आवेश हमने यहाँ पे निकाल लिया छोटे से भाग पे। अब यहाँ पे देखते हैं बच्चों सदिश आर सदिश आर में देखते हैं एक्स और वाई दिशा दोनों दिशा में यहाँ पे परिवर्तन हो रहा है, इसलिए हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। सदिश आर बराबर आर, मान लेते हैं अगर कोण थीटा है तो यहाँ पे लिख सकते हैं आर कॉस थीटा प्लस क्या हो जाएगा बच्चों, और ये आई दिशा में है तो आई कैप लिख लेते हैं, प्लस क्या हो जाएगा बच्चों आर साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है बच्चों, जे कैप की दिशा में। तो इस तरह से हम दोनों दिशा में यहाँ पे सदिश की स्थिति लिख सकते हैं, राइट बच्चों। अब ध्यान से देखिए तो क्या हम यहाँ पे, हमें क्या निकालना बच्चों, हमें निकालना है द्वितीय आघूर्ण। तो अब इस छोटे से भाग का हमने यहाँ पे स्थित सदिश और इसके साथ ही इसमें हमें क्या निकाला, अल्पांश आवेश को निकाल लिया बच्चों, ठीक है। तो पूरे इस हम देखते हैं बच्चों की इस पूरे वृत्त में कितना द्वितीय आघूर्ण आएगा बच्चों। तो इसके लिए हम यहाँ पे देख सकते हैं कि मान लेते हैं कोण ज़ीरो से टू पाई, ठीक है, तक हम क्या करते हैं बच्चों, यहाँ पे ज़ीरो से टू पाई तक इसे अगर हम देखें बच्चों आवेश का वितरण करते हैं, हमें यहाँ पे द्वितीय आघूर्ण मिलेगा, ठीक है, पी सदिश हमने मान रखा है, तो इसका मान हमें निकालना है। तो यहाँ पे देखिए बच्चों पहले तो वैल्यू पुट करते हैं R cos theta I cap plus क्या हो जाएगा बच्चों R sine theta J cap, ठीक है। डी क्यू की अगर बात करें तो हो जाएगा बच्चों हमारा B cos theta into R into D theta, ठीक है। इसका हम क्या करते हैं बच्चों, समाकलन करते हैं ज़ीरो से टू पाई। तो ध्यान से देखिए बच्चों यह हो जाएगा हमारा सदिश पी बराबर आर यहाँ से कॉमन हो जाएगा, एक आर यहाँ पे है, ठीक है, एक बी यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों आर स्क्वायर इंटू बी बाहर की ओर आ गया और कॉस थीटा यहाँ पे गुणा करते हैं बच्चों, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कोस स्क्वायर थीटा हो जाएगा बच्चों यहाँ पे आई कैप, और यहाँ पे देखिए बच्चों क्या हो जाएगा, साइन थीटा कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है, ओके इंटू डी थीटा। और ये इसका हम क्या कर रहे हैं बच्चों, समाकलन ज़ीरो से टू पाई, ठीक है। तो हमें वैल्यू क्या मिलेगी बच्चों, अब इसका समाकलन कैसे होगा देखिए बच्चों, ये जे कैप है, ठीक है, इसको भी यहाँ पे लिख लीजिए और इसको एक ब्रैकेट लगा लीजिए, ठीक है।
तब इसका समाकलन करते हैं बच्चों, ठीक है? तो ये हो जाएगा सदिश पी बराबर हो जाएगा बच्चों आर स्क्वायर इंटू बी. अब ध्यान से देखिए बच्चों, कोस स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं? देखिए, हम जानते क्या बच्चों, वन प्लस कॉस थीटा बराबर क्या होता है? अगर one plus cos two theta बराबर देखिए तो यह होता है बच्चों two cos square theta by two, ठीक है? तो थीटा बचेगा यहाँ पे, ठीक है? टू यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये कॉस स्क्वायर थीटा के स्थान पे ये वैल्यू रखते हैं, ठीक है? और अगर हम जानते हैं बच्चों, अगर हम यहाँ पे दो से गुणा करें और दो से भाग करें, ठीक है? दो से गुणा करें बच्चों, अगर हम यहाँ पे क्या करते हैं बच्चों, दो से गुणा करते हैं, ठीक है? और दो से भाग करते हैं तो two sine theta cos theta बराबर क्या होता है बच्चों, टू साइन थीटा होता है, ठीक है? तो ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर सकते हैं क्या? बिल्कुल। तो ध्यान से देखिए बच्चों, यहाँ पे हम लिखेंगे कॉस स्क्वायर थीटा के स्थान पे one plus cos square sorry को one plus cos theta cos two theta by two, ठीक है? ये हो जाएगा हमारा आई कैप प्लस अब two sine theta cos theta बराबर होता है बच्चों साइन टू थीटा, तो sine two theta by two, ठीक है? ये हो जाएगा बच्चों जे कैप, ठीक है? अब इसका हम यहाँ पे समाकलन कर सकते हैं बच्चों डी थीटा के रिस्पेक्ट में, ठीक है? ज़ीरो से टू पाई। तो अब ध्यान से देखिए बच्चों, यहाँ पे हो जाएगा दो, हम क्या बाहर कर ले दोनों से, ठीक है? तो ये दो दो बाहर हो गया बच्चों, तो यह हो जाएगा यहाँ पे सदिश पी बराबर R square into B by two हो जाएगा बच्चों। अब यहाँ पे थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं और वन है, ठीक है? तो वन के लिए हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, वन के लिए लिख सकते हैं theta plus cos two theta क्या होगा बच्चों, कोस टू टू थीटा हो जाएगा बच्चों। यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि यह हो जाएगा कॉस टू थीटा बराबर sine two theta by two, ठीक है? और लिमिट रखते हैं बच्चों यहाँ पे कहाँ से, जीरो से टू पाई, ठीक है? ये आई कैप, या तो ऐसा करते हैं एक साथ लिमिट रखते हैं, ठीक है? अभी हम पहले वैल्यू लिख लेते हैं बच्चों। ये हो जाएगा आई कैप के लिए प्लस, अब साइन टू थीटा का क्या हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा माइनस का cos two theta by two हो जाएगा, ठीक है? ओके, जे कैप। तो ध्यान से देखिए बच्चों, यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे हमें मिलेगा बच्चों, लिमिट पुट करते हैं जीरो से टू पाई। अब इससे फाइनल यहाँ पे लिमिट पुट करने पे हमें वैल्यू मिलती है, ठीक है बच्चों। यह हो जाएगा R square into B by two, ठीक है। अब लिमिट पुट करते हैं अपर लिमिट, ठीक है, तो ये हो जाएगा two pi minus lower limit zero, ठीक है, प्लस अब इस वाले में अपर लिमिट कितना हो जाएगा बच्चों, sine two pi into two बटा टू माइनस साइन ज़ीरो, ठीक है, आई कैप। अब ये आई कैप होगा बच्चों दोनों के लिए, ठीक है, तो ये हो जाएगा आई कैप।
तो ध्यान से देखिए बच्चों, अब माइनस, अब इसमें भी लिमिट पुट करते हैं तो ये हो जाएगा बच्चों cos two into two pi बटा कितना होगा बच्चों, यह हो जाएगा बटा, सबका बटा है बच्चों ये, ठीक है, बटा दो माइनस लोअर लिमिट, तो कोस ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है बच्चों, कोस ज़ीरो बटा दो, ठीक है, यहाँ पे भी बटा दो ही रहेगा बच्चों, और लिमिट यहाँ पे भी हमने पुट किया है तो कोस ज़ीरो रहेगा, साइन ज़ीरो रहेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमने अपर लिमिट टू पाई हमने पुट किया थीटा के स्थान पे, और यहाँ पे लोअर लिमिट ज़ीरो पुट किया, ठीक है, अब सही है बच्चों ये, ठीक है। तो ये हो जाएगा जे कैप, अभी हमने ब्रैकेट क्या किया बच्चों, बंद कर दिया, ठीक है, ये ब्रैकेट हो जाएगा। आप ध्यान से देखिए बच्चों, अब इसे यहाँ पे हल करते हैं, तो ये हो जाएगा R square B by two. अब ध्यान से देखिए बच्चों, यहाँ पे टू पाई माइनस ज़ीरो तो टू पाई बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आइए बच्चों, तो साइन टू पाई की बात करें हम, यहाँ पे देखिए बच्चों फोर पाई, हमें पता है बच्चों वैल्यू बच्चों ज़ीरो होती है, ठीक है, ये हो जाएगा ज़ीरो। यहाँ पे देखिए बच्चों क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा बच्चों साइन ज़ीरो, तो ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है, और ये आई कैप हो जाएगा, ठीक है, आई कैप। अब यहाँ पे देखिए बच्चों माइनस का क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, ये कितना बच्चों sine four pi cos four pi, ठीक है, कोस फोर पाई की वैल्यू क्या होती है बच्चों, कोस फोर पाई की वैल्यू होती है, देखिए ये हो जाएगा पाई, ये हो गया टू पाई, ठीक है, तो टू पाई अगर प्लस वन है तो फोर पाई भी क्या होगा बच्चों, प्लस वन होगा, ठीक है, तो plus one by two minus cos zero one होता है तो वन बाई टू, ठीक है, जे कैप। तो ध्यान से देखिए बच्चों, ये वैल्यू तो हो गई कैंसिल, राइट, ये वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों यहाँ पे कैंसिल, कलर चेंज करके लिखें, ये हो गया कैंसिल बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो जे वाला टर्म कैंसिल हो गया बच्चों, यहाँ पे जो हमें मिल रहा है वो क्या मिल रहा है बच्चों, R square B by two, और यहाँ पे हो जाएगा बच्चों टू पाई, और ये हो जाएगा आई कैप, ठीक है। तो ध्यान से देखिए बच्चों, ये टू से टू तो कैंसिल हो गया, ठीक है, तो सदिश पी बराबर हमें मिलेगा pi into R square into B I cap, ठीक है। तो ये हो जाएगा द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है, pi R square B into I cap. Option देखिए बच्चों, pi R square into B I cap, कौन से ऑप्शन में दे रखा है बच्चों, पहला ऑप्शन दे रखा है, ठीक है, तो पहला यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, राइट। सो थैंक यू बच्चों।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।